Hello friends, welcome to my cooking blog. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही healthy ब्रेकफास्ट, जिसको आप ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं या आपके बच्चे स्कूल जाते हैं तो आप उनको भी lunchbox में दे सकते हैं। तो आज मॉर्निंग में मैं वही प्रिपेयर कर रही हूँ। तो बहुत ही ज़्यादा healthy भी है और साथ में tasty भी। तो यहाँ पर इसी की प्रिपरेशन कर रही हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर प्याज वगैरह कर लूँगी और यहाँ पर और भी जो वेजीज हमें चाहिए वो मैंने कट कर ली हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने मूंग दाल ली है, जिसको मैंने ओवरनाइट मतलब भिगो कर रख दिया था। अगर आप ओवरनाइट भी भूल जाते हैं तो दो घंटे, तीन घंटे में भी दाल अच्छे से फूल जाती है। तो यहाँ पर अच्छे से पानी निकालने के बाद, अच्छे से वॉश करने के बाद उसको हम एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेंगे और साथ में ही इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और थोड़ा अदरक। और यहाँ पर अगर आप बच्चों को दे रहे हैं और बच्चे मिर्च ज़्यादा नहीं खाते तो आप मतलब मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मिर्च डाल दी है, सिर्फ ज़्यादा मिर्च नहीं है, सिर्फ दो मिर्च से ज़्यादा मतलब तीखा नहीं होगा, बस एक अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाता है जिंजर और मिर्च से। तो यहाँ पर मैं इसको अच्छे से कर लूँगी मिक्स। तो उसके बाद निकालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मतलब फेंट लेंगे इसको। और अभी मतलब इसमें पानी की ज़रूरत है, थोड़ा हमें मतलब स्मूथ बैटर चाहिए। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक स्मूथ बैटर बनाकर यहाँ पर हम तैयार करेंगे। तो मतलब देखिए बिल्कुल अच्छा टेक्सचर आ चुका है। तो उसके बाद यहाँ पर सिर्फ हमें ज़्यादा कुछ नहीं डालना है, सिर्फ हल्का सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है। इससे क्या है, हल्दी पाउडर डालने से कलर जो है वो बहुत ही अच्छा आ जाता है और देखने में जो है नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसको जब तक हम साइड में रख देते हैं, जब तक हम उसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर स्टफिंग करूँगी मैं पनीर की, तो उसके लिए यहाँ पर मैं पनीर को ग्रेट कर दूँगी। और उसके बाद यहाँ पर स्टफिंग के लिए थोड़ी सी हम सब्जियों को भी फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर सब्जियों को शैलो फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने ऑयल डाल दिया है, साथ में उसमें जीरा डाल दिया है और थोड़े प्याज डालकर इसको अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर प्याज को हल्का सा ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनेंगे क्योंकि हमें सब्जियों में एक क्रंच चाहिए, तो ज़्यादा हम इसको स्टिर नहीं करेंगे, हल्का सा ही हम इनको स्टिर कर कर निकाल लेंगे। तो यहीं पर मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च और गाजर भी मैंने बारीक कट कर ली थी, वो भी मैं यहाँ पर दोनों चीज़ों को डाल दूँगी। तो देख रहे होंगे आप, प्याज को मैंने ज़्यादा नहीं भूना है, ना ही शिमला मिर्च को, बस हमें थोड़ा थोड़ा ही इनको स्टिर फ्राई करना है। हमें मतलब जो वेजीज़ का टेस्ट है ना वो एकदम अच्छा और क्रंची आना चाहिए, तो इसलिए मैं थोड़ा कम ही फ्राई कर रही हूँ। तो यहाँ पर उसके बाद मैं नमक और हल्का सा बहुत ही मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है और साथ में ही थोड़ा सा मैंने यहाँ पर जीरा पाउडर डाला है। ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं क्योंकि बहुत ही सिंपल और हम हेल्दी ब्रेकफास्ट बना रहे हैं, तो बहुत ही कम मसालों का यहाँ पर मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छे से ये देखिए मिक्स हो चुका है। उसके बाद जो पनीर हमने ग्रेट करके रखा था उसके ऊपर मैं इस स्टफिंग को डाल दूँगी और अच्छे से इसको कर लूँगी मिक्स। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पनीर को और सब्जियों को।
और अच्छे से मिक्स करने के बाद देखिए हमारी जो स्टफिंग है वो बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुकी है तो इसको हम साइड में रख लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने पैन ले लिया है, उसको अच्छे से गर्म होने देंगे और जैसे ही गर्म हो जाएगा गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो कर देना है और थोड़ा सा पानी डालकर इस तरीके से छींटे मार के इसको हम अच्छे से पोंछ लेंगे। मतलब थोड़ा हल्का ठंडा हो जाना चाहिए और गैस की फ्लेम जब आप इस तरीके से फैलाएँ बैटर को तो आपकी गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो होनी चाहिए उस टाइम पर। उसके बाद जब आप बैटर फैला दें तब आप इसको थोड़ा तेज़ कर दें। तो उसके बाद अच्छे से हम एक साइड से इसको सिकने देंगे और यहाँ पर ऊपर से थोड़ा सा मैं हल्का सा घी भी डाल दूँगी। देखिए घी का इस्तेमाल मैंने ज़्यादा नहीं किया है, बहुत ही कम घी से ये मतलब बनकर तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसको अच्छे से हम पलट देंगे एक साइड सिकने के बाद, अभी दूसरी साइड और अच्छे से सिकने देंगे। तो दोनों साइड से हम अच्छे से सेकेंगे। जब आप डोसा सेकते होंगे तो एक ही साइड ही आप करते हैं, बट इसमें आप दोनों साइड करेंगे तो थोड़ा अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद देखिए दूसरी साइड से हमारा थोड़ा कम सिका था तो अब वो थोड़ा थोड़ा करके अपने आप सिक जाएगा जब तक हम स्टफिंग लगाएँगे। तो यहाँ पर जो मैंने पनीर की स्टफिंग तैयार की थी वो यहाँ पर लगा दूँगी और थोड़ा सा हरी धनिया की पत्ती डाल दी है और यहाँ पर इस तरीके से मैं इसको फोल्ड कर दूँगी। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छा मूंग दाल का जो चीला है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। तो इसी तरीके से मैं और बैटर के भी चीले बना लूँगी। तो यहाँ पर थोड़ा पानी डाल देंगे और गैस की फ्लेम को आपको लो रखना है जब आप चीले का बैटर डालें। तो यहाँ पर गैस की फ्लेम लो है और यहाँ पर आप इस तरीके से लें एक चमचा भर के और इस तरीके से आप इसको फैला लें। तो यहाँ पर देखिए इसके हल्के हाथों से मैं इसको फैला लूँगी। तो आप जितना पतला करना चाहें उतना पतला कर सकते हैं, उससे क्या है बहुत ही क्रंची बनता है। तो मैंने इस तरीके से ही दोनों साइड से सेक लिया है और उसके बाद ये पनीर की जो स्टफिंग है वो मैं यहाँ पर लगा लूँगी और थोड़ी धनिया पत्ती डाल दूँगी उसके और इसको इस तरीके से मैं फोल्ड कर लूँगी। तो यहाँ पर ये चीला बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो मतलब बहुत ही healthy ऑप्शन है और साथ में खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। तो यहाँ पर इसको भी मैं निकाल लूँगी। चाहे तो आप इसको ब्रेकफास्ट में चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और इस तरीके से, या सौंठ लेना चाहें तो उससे भी आप इसको खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर मैंने हरी पुदीने की चटनी के साथ इसको सर्व किया है और चाहे तो आप इसको बच्चों को lunchbox में भी इस तरीके से दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से lunchbox में भी मतलब दे देती हूँ कभी-कभी अपने बेटे को। तो यहाँ पर मैं इसको रख दूँगी और साथ में मैंने इसके थोड़ी सी टमाटो केचप भी दी है और उसके बाद थोड़े से मैं यहाँ पर उसको स्नैक्स भी दे देती हूँ, जिससे वो जो बहुत ही मन से बच्चे जो हैं पूरा लंच जो है फिनिश करके आते हैं। तो इस तरीके से थोड़े स्नैक्स और थोड़ा सा बिस्किट दे के और थोड़ा सा कैंडी मैं यहाँ पर रख दूँगी। और यहाँ पर जो लंच है वो बिल्कुल रेडी है। तो यहाँ पर मैं इसको अच्छे से पैक कर दूँगी। तो आप ब्रेकफास्ट में दें चाहे अपने बच्चों को lunchbox में, बहुत ही healthy ऑप्शन है। तो एक बार ज़रूर बनाएं और वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। बाय बाय, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।